दोस्तों, आज के समय पर ये बात तो क्लियर है कि इलेक्टरिक वहिकल्स ट्रांस्पोर्टेशन का फ्यूचर हैं। लेकिन इलेक्टरिक वहिकल्स की मैनिफेक्चरिंग को चाइना डॉमिनेट करता है। देखिये, फर्स स्टेज में लीथियम, निकल, कोबाल्ट और ग्रफाइट जैसे मिनरल्स को mostly चाइना ही माइन करता है। और एक्जामपल, 80% ग्रफाइट चाइना में ही माइन होता है और 66% कोबाल्ट आफ्रिकन कंट्री कॉंगो में प्रडूस होता है। बट कॉंगो में most of the mines को चाइना ही कंट्रोल करता है। Second stage में इन minerals की refining में भी चाइना ही dominate करता है। और last stage यानकी battery manufacturing में भी चाइना number one position पर है। तो अगर हमें electric vehicles manufacturing में आत्मनिर्भर बनना है तो सबसे पहले हमें overseas mines को acquire करना होगा। Secondly, mineral refinement और cell manufacturing के लिए हमें technology develop करनी होगी जिसके लिए private companies और Japan जैसे देशों के साथ collaboration utmost important है।